तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास यहाँ पे sql server के interview क्वेश्चन की ये सीरीज चल रही है, जिसके अंदर मैं sql interviews के क्वेश्चंस भी आपके पास लेकर आ रहा हूँ और उसके जो सॉल्यूशंस है, आंसर्स है, वो भी लेकर आ रहा हूँ। सही। तो आज जो हमारे पास interview क्वेश्चन है उसका नाम है how to delete duplicate rows but keep one. अब देखो इसका क्या मतलब है भाई, देखो पिछले लेक्चर्स के अंदर हमने एक interview क्वेश्चन डिस्कस किया था, उसमें हम क्या कर रहे थे, how to delete duplicate rows. ठीक है, हम वहां पे क्या कर रहे थे, डुप्लीकेट रोज को अपने टेबल में से फाइंड कर रहे थे और फिर उन्हें डिलीट कर रहे थे। लेकिन वहां पे हो क्या रहा था, वहां पे हो ये रहा था कि भाई अगर दो डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं या तीन डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं तो वो दोनों के दोनों या तीनों के तीनों डिलीट हो जाते थे। ठीक है, अब हमें ऐसा नहीं करना, मतलब हम चाह रहे हैं कि भाई जितने भी डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं ना उसमें से एक हमेशा मौजूद रहे, लेकिन जो बाकी के डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं वो सारे डिलीट हो जाएं। ठीक है, मतलब बाकी जितने भी डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं वो सारे डिलीट हो जाएं, लेकिन उसमें से एक रिकॉर्ड मौजूद रहना चाहिए। तो ये आज के इस लेक्चर के अंदर हम कवर करेंगे। तो मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो देखो ये वाला जो काम है how to delete duplicate rows but keep one, ये हम करेंगे कैसे, पहले मैं आपको इसकी एक डायग्राम से समझा देता हूं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेरे पास एक टेबल है, ठीक है, एम्प्लॉइज के नाम से, जिसके अंदर एम्प्लॉय आईडी वाला कॉलम है, एम्प्लॉय नेम वाला कॉलम है। तो आप इसके अंदर देखो, इसके अंदर कुछ यूनिक रिकॉर्ड्स भी हैं और कुछ डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स भी हैं। जिस तरह आप यहाँ पे देखो आमिर, आमिर की एम्प्लॉय आईडी है वन और इसका नाम क्या है, आमिर। तो यहाँ पे देखो आमिर का ये जो रिकॉर्ड है जिसकी एम्प्लॉय आईडी वन है, ये यहाँ पर भी मौजूद है, मतलब इसका फर्स्ट रिकॉर्ड यहाँ पर है। और यहाँ पे देखो सेकंड रिकॉर्ड इसका यहाँ पर है, मतलब सेकंड डुप्लीकेट रिकॉर्ड इसका यहाँ पर है। और फिर आ जाओ सबसे लास्ट में, लास्ट में भी आमिर की यहाँ पे देखो एक तीसरी डुप्लीकेट वैल्यू आपको नजर आ रही होगी, मतलब आमिर के तीन रिकॉर्ड हैं इस वक्त, एक, दो और यहाँ पे तीन। फिर इसी तरह आप वरुण के रिकॉर्ड देखो, यहाँ पे वरुण, उसकी आईडी क्या है, एम्प्लॉय आईडी टू। तो यहाँ पे देखो वरुण का एक रिकॉर्ड यहाँ पर है और थोड़ा सा नीचे आ जाओ, वरुण का एक डुप्लीकेट रिकॉर्ड यहाँ पर भी है। मतलब मैं चाह रहा हूं आमिर और वरुण के यहाँ पे ये जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड शो हो रहे हैं, लेकिन देखो जो बाकी के रिकॉर्ड्स हैं वो यूनिक हैं। समृता हो गया, जैन हो गया, अली हो गया, इनके रिकॉर्ड्स यूनिक हैं। बाकी जो आमिर और वरुण के रिकॉर्ड्स हैं वो क्या हैं, डुप्लीकेट हैं। तो मैं क्या चाह रहा हूं कि जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं इसमें से सिर्फ एक हमेशा के लिए यहाँ पे मौजूद रहेगा, लेकिन बाकी के जो हैं वो डिलीट हो जाएंगे। तो इसके लिए इसके लिए सबसे पहले मुझे क्या करना है, मुझे ये जो एम्प्लॉय आईडीज आपको नजर आ रही हैं, हर एम्प्लॉय आईडी को मुझे एक रो नंबर असाइन करना है। ठीक है, मतलब जितने भी यहाँ पे एम्प्लॉयज हैं उनकी हर एम्प्लॉय आईडी को मुझे एक रो नंबर असाइन करना है। ठीक है, मतलब मुझे रिजल्ट क्या चाहिए, पहले मैं आपको रिजल्ट बता देता हूं। यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको ये एम्प्लॉय आईडी नजर आ रहे हैं, ठीक है। देखो वन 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 तीन दफा क्यों शो हो रहा है, क्योंकि वन आमिर है, ठीक है, मतलब वन एम्प्लॉय आईडी पे कौन है, आमिर है, और उसके तीन रिकॉर्ड्स इंसर्टेड है, इसलिए देखो one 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 employ ID तीन दफा आ रहा है। और देखो उसको उसने रो नंबर क्या दे दिया, वन टू थ्री। फिर इसी तरह यहाँ पे देखो एक और एम्प्लॉय था वरुण, उसकी एम्प्लॉय आईडी क्या थी, टू, और वो डुप्लीकेट था, मतलब दो दफा आ रहा है, तो देखो टू और टू, और उसको भी रो नंबर यहाँ पे देखो वन और टू मिल गया। और सेम इसी तरह देखो बाकी के जो रिकॉर्ड्स थे वो यूनिक थे थ्री फोर और फाइव, तो इसको उसने रो नंबर क्या दे दिया, वन वन और वन। तो ये वाला रिजल्ट सेट मुझे कैसे मिलेगा, मतलब देखो जब मुझे ये वाला रिजल्ट सेट मिल जाएगा ना, तब वो जो डुप्लीकेट एंट्रीज हैं उसको डिलीट करना बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। लेकिन ये जो हमारे पास ये जो रिजल्ट सेट आ रहा है ये हमें कैसे मिलेगा, यहाँ पे देखो मुझे यहाँ पे तीन चीजें यूज करनी है जिसको यूज करके मुझे ये वाला राइट साइड वाला रिजल्ट सेट मिलेगा। कौन कौन सी, मुझे सबसे पहले रो नंबर का एक फंक्शन यूज करना है जो कि रो नंबर जनरेट करके देता है। फिर देखो एक ओवर क्लॉज है और एक पार्टीशन बाय क्लॉज है, इनको यूज करके मुझे ये वाला रिजल्ट सेट मिलेगा। क्योंकि देखो ये जो आपको रो नंबर्स नजर आ रहे हैं हर एम्प्लॉय के बाद, ये मुझे कौन प्रोवाइड करेगा, रो नंबर का फंक्शन। और यहाँ पे देखो ये जो ओवर क्लॉज और पार्टीशन क्लॉज है ये क्या काम कर रही है, आप एक चीज नोटिस करो, ये जो एम्प्लॉय आईडी वन है, ठीक है, इसका एक अलग पार्टीशन बना दिया और उसको रो नंबर असाइन कर दिया। फिर ये जो एम्प्लॉय आईडी टू है इसका एक अलग पार्टीशन बना दिया है और इसको एक अलग रो नंबर असाइन कर दिया है वन टू। मतलब ये जो पार्टीशंस बना के रो नंबर्स यहाँ पे हमें मिल रहे हैं ये हमें कौन प्रोवाइड करके दे रहा है, ओवर क्लॉज और पार्टीशन बाय क्लॉज। तो भाई देखो अगर किसी को row number function, over clause और पार्टीशन बाय क्लॉज के बारे में नहीं पता तो इसकी वीडियोस, इनका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। पहले आप ये सीख लो, उसके बाद आप इस लेक्चर पे आओगे, इस interview क्वेश्चन पे आओगे, तभी आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, क्योंकि इन तीनों चीजों को यूज करके मैं ये राइट साइड वाला रिजल्ट सेट जनरेट करवाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमें करना क्या है, हमें करना ये है कि ये जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं, जिस तरह आमिर के यहाँ पे देखो ये टू और थ्री जो कि आमिर के रिकॉर्ड्स हैं, मतलब एम्प्लॉय आईडी वन के रिकॉर्ड्स हैं, और ये जो वरुण का जो दूसरा रिकॉर्ड है, जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड है, इसको मुझे डिलीट करना है, ठीक है, क्योंकि ये एक्स्ट्रा रिजल्ट्स है मेरे लिए, ये मुझे नहीं चाहिए, तो इनको डिलीट हो जाना चाहिए। लेकिन कीप कौन से करने हैं, मतलब अपने पास मेरे पास मौजूद कौन से रहेंगे, वो रहेंगे ये, मतलब जो सिंगल रिकॉर्ड है आमिर का वो भी मौजूद रहेगा और वरुण का जो सिंगल रिकॉर्ड है वो मेरे पास मौजूद रहेगा, लेकिन बाकी के जो डुप्लीकेटेड रिकॉर्ड्स हैं वो डिलीट हो जाने चाहिए, ठीक है। और याद रखना ये जो मैं सारा काम करूंगा जिसमें मैं row number, over clause, partition by use करूंगा, ये सारा काम मैं अचीव करूंगा सीटीई को यूज करके, कॉमन टेबल एक्सप्रेशंस, जो कि एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है sql server के अंदर, इसको यूज करके ये मैं पूरा सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। तो अगर किसी ने CTE के बारे में नहीं पढ़ा तो CTE की एक कंप्लीट वीडियो मैंने अपने चैनल पे बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहले आप ये चार चीजें सीख लो, CTE, row number, over clause और पार्टीशन बाय। उसके बाद आप इस लेक्चर के ऊपर आओगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो अब आते हैं इस चीज को इंप्लीमेंट करते हैं और चेक करते हैं कि इसका क्या रिजल्ट आता है। तो देखो मैं आ गया अपने sql server management studio में, एक न्यू क्यूरी हम यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो मेरे पास एक डेटाबेस है, उसका नाम है प्रैक्टिस, ठीक है, उसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और इस प्रैक्टिस, अ, डेटाबेस के अंदर मेरे पास एक टेबल है, मैं उसका रिजल्ट आपको दिखा देता हूँ, माय एम्प्लॉइज, ठीक है। ये मेरे पास एक टेबल है और ये वही टेबल है जो मैंने अभी आपको अपनी स्लाइड में दिखाया। एग्जीक्यूट करते हैं, ये देखो वही टेबल है ये, जिसमें देखो आमिर के आपके पास तीन रिकॉर्ड्स हैं, आमिर के तीन रिकॉर्ड्स हैं और वरुण के कितने रिकॉर्ड्स हैं, दो रिकॉर्ड्स हैं। तो जो एक्स्ट्रा रिकॉर्ड्स हैं उनको डिलीट करना है और जो उसमें से एक रिकॉर्ड होगा वो हमें कीप करना है। तो देखो सबसे पहले तो मैं ये वाला रिजल्ट, ये जो राइट साइड पे रिजल्ट शो हो रहा है, ये निकालता हूँ। ये कैसे निकालेंगे, यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ यहाँ पे select E M P I D, select E M P I D पर कॉमा लगाता हूँ, मतलब ये ई एम पी I D वाला कॉलम पहले मुझे नजर आएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे रो नंबर का फंक्शन यहाँ पे अप्लाई करता हूँ, ठीक है। ये रो नंबर का फंक्शन आ गया और उसके बाद यहाँ पे ओवर क्लॉज आएगी और ओवर क्लॉज के बाद मैं ब्रैकेट ओपन करता हूँ, पेरेंथीसिस, और यहाँ पे मैं पार्टीशन बाय की क्लॉज लगाता हूँ, ठीक है। और जो पार्टीशन बाय की कमांड है, पार्टीशन मुझे किस पे करना है, मतलब किसके अकॉर्डिंग पार्टीशन करना है, मुझे एम्प्लॉय आईडी का पार्टीशन करना है। और फिर मैं कह रहा हूँ ये जो मैं एम्प्लॉय आईडी का पार्टीशन करूंगा ना, इस पार्टीशन को आपने ऑर्डर बाय भी करना है, मतलब इसको आपने असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है। तो ऑर्डर बाय मैं किससे कर रहा हूँ, ई एम पी I D, और इसके आगे आप लगा दो ए एस सी। ए एस सी मतलब असेंडिंग ऑर्डर, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आप इसको नहीं लगाते तब भी ये ऑर्डर बाय हमारी एम्प्लॉय आईडी को असेंडिंग ऑर्डर में ही सॉर्ट करेगा। सही। तो मैं क्या कह रहा हूं, एम्प्लॉय आईडी का कॉलम शो करो और उसके बाद रो नंबर शो करो, मतलब हर एम्प्लॉय आईडी के आगे एक रो नंबर शो करो, लेकिन उसको पार्टीशन कर दो, मतलब एम्प्लॉय आईडी के पार्टीशंस बना दो, मतलब जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं उनके पार्टीशन आप बना के क्या करो, उनको सॉर्ट कर दो असेंडिंग ऑर्डर में। सही है। और यहाँ पे अब देखो ये रिजल्ट मैं कौन से टेबल में से एक्सेस कर रहा हूँ, माय एम्प्लॉइज। तो देखो अब अगर मैं इस क्यूरी को एग्जीक्यूट करता हूँ, ठीक है, तो मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ। इसको सिलेक्ट करो, एग्जीक्यूट करो, तो यहाँ पे देखो, देखो ये रो नंबर तो दिखा रहा है, ठीक है। देखो वन के यहाँ पे कितने रिकॉर्ड्स हैं, तीन रिकॉर्ड्स हैं, तो इसके रो नंबर्स यहाँ पे इसके साथ दिखा रहा है। लेकिन देखो जो रो नंबर्स का कॉलम है, जो कॉलम एलियास है, वो यहाँ पे अभी गिवन नहीं है। तो देखो मैं क्या कहता हूँ, मैं कहता हूँ ये जो पूरा रिजल्ट है, ठीक है, ये जो पूरा रिजल्ट है जो हमें रो नंबर्स प्रोवाइड कर रहा है, इसको मैं एक एलियास दे देता हूँ। और एलियास मैं यहाँ पे क्या कह देता हूँ, मैं यहाँ पे कह देता हूँ रो अंडरस्कोर नंबर्स, ठीक है। तो देखो अब अगर मैं इस क्यूरी को यहाँ पे आके एग्जीक्यूट करता हूँ तो आप इसका रिजल्ट देखना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये एम्प्लॉय आईडी 1 है, इसकी टोटल कितनी रोज हैं, 3 रोज हैं। ये देखो एम्प्लॉय आईडी 2 है, उसकी 2 रोज है, बाकी सारी सिंगल सिंगल आपके पास रिकॉर्ड्स हैं, इसलिए यहाँ पे देखो रो नंबर 111 आ रहा है। तो अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे इन दोनों रिकॉर्ड्स को डिलीट करना है क्योंकि ये एक्स्ट्रा रिकॉर्ड्स हैं, और सेम इसी तरह ये वाला रिकॉर्ड डिलीट करना है क्योंकि ये एक्स्ट्रा रिकॉर्ड है। मुझे जस्ट ये वाला चाहिए और मुझे यहाँ पे ये वाला चाहिए। बाकी के जो डुप्लीकेट रिकॉर्ड्स हैं, चाहे वो जितने भी हों, 4 हो, 5 हो, 6 हो, उन सबको डिलीट करना है। तो देखो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने आपको क्यूरी दिखाई है इसको मैं रखता हूँ अपनी सीटीई के अंदर, ठीक है। और सीटीई हम कैसे बनाते हैं, पहले विद क्लॉज लगाते हैं और इसके बाद मैं यहाँ पे इस सीटीई का नाम रख देता हूँ डिलीट सीटीई, ठीक है। इसका मैंने नाम क्या रख दिया, बल्कि इसका नाम और यहाँ पे थोड़ा सा मीनिंगफुल कर देते हैं, डिलीट डुप्लीकेट सीटीई, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे एस का कीवर्ड आएगा, एस के बाद यहाँ पे इसका ब्रैकेट स्टार्ट करना है और जहाँ पे ये क्यूरी बंद हो रही है, ठीक है, यहाँ पे आके मैं इसका ब्रैकेट बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो देखो ये मेरी सीटीई तैयार हो चुकी है। लेकिन देखो इस सीटीई के अंदर ये वाला जो एलियास है, ये जो एलियास कॉलम है, इसको अब मैं यूज करूंगा कहाँ पे, अपनी इस सीटीई क्यूरी के बाद। मतलब यहाँ पे देखो मैं क्या कह रहा हूं, डिलीट, डिलीट करो कौन से सीटीई में से, इस सीटीई में से, ठीक है, जिसका नाम क्या है, डिलीट डुप्लीकेट सीटीई। और यहाँ पे मैं कहता हूं वेयर, वेयर, और वेयर में मैं यहाँ पे अपना ये वाला कॉलम, कॉलम एलियास जिसका नाम क्या था, रो नंबर्स, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूं और कंडीशन क्या कहता हूं, where row numbers greater than 1। मतलब देखो मैं क्या कह रहा हूं कि भाई इस सीटीई में से, मतलब इस सीटीई में से आप वो रोज डिलीट करो, मतलब वो रो नंबर्स वाली रो डिलीट करो जो 1 से ग्रेटर है। 1 से ग्रेटर कौन से हैं, देखो यहाँ पे 1 से ग्रेटर एक ये वाली रो है और एक ये वाली रो है, और सेम इसी तरह यहाँ पे देखो 1 से ग्रेटर कौन सा है, ये वाली रो, मतलब ये वाली रो और ये वाली रोज क्या हो जाएंगी, डिलीट हो जाएंगी, ठीक है। और देखो ये वाला जो मुझे रो नंबर्स एलियास है, एलियास कॉलम है, ये मुझे कहां से मिला है, ये मुझे सीटीई में से मिला है। मतलब मेन काम आपके पास इसी कॉलम एलियास के थ्रू हो रहा है, और ये हमें किसने प्रोवाइड किया, सीटीई ने प्रोवाइड किया, ठीक है। अच्छा एक बात याद रखना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे एम्प्लॉय आईडीज मेरे पास डुप्लीकेट है, लेकिन आपको पता है अगर मैं प्राइमरी की लगा दूं तो वैसे ही हमारे पास एम्प्लॉय आईडी डुप्लीकेट स्टोर नहीं होंगी। लेकिन अगर ये एम्प्लॉय आईडी वाला कॉलम नहीं होता, कोई और कॉलम होता, मतलब एम्प्लॉय नेम वाला कॉलम होता और उसमें यहाँ पे आमिर 3 दफा लिखा होता, जिसमें से मुझे 2 दफा आमिर को डिलीट करवाना होता और 1 दफा आमिर को रहने देना होता, तब भी मैं ये वाली क्यूरी, मतलब ये जो मैंने आपको सोल्यूशन बताया है, आप वहां पे ये वाला सोल्यूशन भी एग्जीक्यूट कर सकते हो। मतलब यहाँ पे जरूरी नहीं है एम्प्लॉय आईडी वाला कॉलम हो, कोई भी कॉलम हो सकता है। Employee name, duplicate employee name को डिलीट करना चाह रहे हो, ठीक है, सैलरी वगैरह है या और कोई डिपार्टमेंट वगैरह है उसको डिलीट करना चाह रहे हो, तब भी ये क्यूरी बिल्कुल सही तरह काम करेगी, क्योंकि हम यहाँ पे डिलीट कैसे करवा रहे हैं, इस रो नंबर्स की मदद से डिलीट करवा रहे हैं। तो देखो अब मैं इसको सेलेक्ट करता हूं, इस पूरी क्यूरी को, मतलब सीटीई को, और ये जो डिलीट की क्यूरी मैंने लिखी है इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे इसको एग्जीक्यूट करता हूं, तो आप इसका रिजल्ट देखना। अब ये देखो क्या मैसेज आया, थ्री रोज अफेक्टेड, क्योंकि थ्री रोज ही हमारे पास एक्स्ट्रा रोज थी। तो अब अगर मैं आपको अपना ये टेबल दिखाऊं, कौन सा, माई एम्प्लॉइज वाला, इसको सेलेक्ट करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, तो अब यहाँ पे देखो आमिर का एक रिकॉर्ड है, ठीक है, वरुण का देखो, वरुण का एक रिकॉर्ड है और बाकी सबके तो वैसे ही एक एक रिकॉर्ड्स थे, ठीक है, समझ में आया। तो इस तरह से हमने अपना ये वाला जो interview क्वेश्चन था वो अचीव कर लिया, जिसके अंदर हमने देखा how to delete duplicate rows but keep one, मतलब डिलीट करनी है डुप्लीकेट रोज, लेकिन वो जितनी भी डुप्लीकेट रोज हैं उसमें से एक हमें लाजमी चाहिए, वो डिलीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो देखो जो ये मैंने इसका सोल्यूशन बताया है, जो मैंने इसकी sql क्यूरी आपको लिखवाई है, ये क्यूरी आपको हमारे ऑफिशियल वेबसाइट में से मिल जाएगी, जिसका जो लिंक है वो ये सामने आपको यूआरएल में शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जाके आप इसकी एक क्यूरी कॉपी कर सकते हो और इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। और जितनी भी क्यूरीज अभी तक हमने की हैं sql interview questions की, वो सारी आपको हमारी इस ऑफिशियल वेबसाइट में से मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।